जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे केवल 30 सेकंड लेना चाहूँगा। तो सबसे पहले तो आपको बता दें कि ये हमारा whatsapp नंबर है। अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आपके पास में indian army के किसी भी ट्रेड का कोई भी ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है तो आप हमें इस whatsapp नंबर पे भेज सकते हैं। नंबर दो बात दोस्तों ये है, वो आपके लिए खुशखबरी है कि आपके एग्जाम की जो डेट है दोस्तों वो क्लियर होने ही वाली है। ठीक है, अभी तक क्लियर नहीं हुई है, लेकिन ऐसा सुनने में आ रहा है दोस्तों कि आपकी जो डेट है बहुत जल्द क्लियर होने वाली है। आप सभी जानते हैं कि मैं खुद आर्मी में हूँ, तो जिसकी वजह से दोस्तों मुझे अंदर की बातें जो हैं वो पता चलती रहती हैं। तो आपकी एग्जाम की जो डेट है बहुत ही जल्द क्लियर हो सकती है। तो दोस्तों आपको करना क्या है कि अपनी तैयारी के लिए और बेहतर बनाते रहना है, क्योंकि ये जो एग्जाम है बहुत दिनों बाद हो रहा है, तो ये मौका आपके हाथ से नहीं निकलना चाहिए। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने लोकप्रिय बनाया? ठीक है, यहाँ पर दोस्तों बात हो रही है कि इंकलाब जिंदाबाद का जो नारा था उसको लोकप्रिय किसने बनाया था। तो इस नारे के लिए दोस्तों लोकप्रिय बनाया था भगत सिंह ने। ठीक है, तो option A question number one का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो दोस्तों भगवान बुद्ध जो थे उनके लिए ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बोध गया में। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री, तीन नंबर क्वेश्चन है हमारा, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? When was the United Nation Organization established? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 के लिए। ठीक है, तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है दोस्तों आपके 2022 के एग्जाम के लिए। Who abolish the jizya tax? जजिया कर किसने समाप्त किया? तो दोस्तों जजिया कर जो है उसके लिए समाप्त किया था अकबर ने। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आपके अगले क्वेश्चन की तरफ, और ये क्वेश्चन आपको देखने में सिंपल लग सकता है, सरल लग सकता है, इजी लग सकता है, मैं खुद बोल रहा हूँ इस बात के लिए, लेकिन जितना ज़्यादा ये क्वेश्चन सिंपल है उतना ही ज़्यादा दोस्तों ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। When was the Jallianwala Bagh massacre happened? Jallianwala Bagh हत्याकांड कब हुआ था? तो दोस्तों जलियांवाला बाग का जो हत्याकांड हुआ था वो हुआ था 13 अप्रैल 1919 के लिए। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स।
The pH value of blood is, मानव रक्त मानव रक्त का जो पीएच मान होता है वो कितना होता है? तो दोस्तों मानव रक्त का पीएच मान होता है 7.35 से 7.45, लेकिन आपके लिए ऑप्शन कौन सा टिक करना है? 7.4 वाला, ठीक है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो का, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इंग्लिश Channel पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो दोस्तों इंग्लिश Channel को तैरकर पार करने वाली जो पहली महिला थी उनका नाम था आरती शाह। और आपके लिए दोस्तों एक बात और बता दें कि पहली भारतीय और पहली एशियाई महिला थी जो कि जिन्होंने इंग्लिश Channel जो है वो तैर के पार किया था, इनका नाम था आरती शाह, ठीक है। अगर भारतीय आए या फिर एशियाई आए तो आपको दोनों ही जो है वो क्वेश्चंस में आरती शाह के लिए ही टिक करना है। तो option B question number seven का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है। भारत में पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन थी? First women IPS officer in India. तो दोस्तों भारत की पहली आईपीएस अधिकारी जो थी वो महिला थी, उनका नाम क्या था? किरण बेदी, ठीक है। तो ऑप्शन डी क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है आपके आर्मी के सभी ट्रेड्स के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं, चाहे आप GD, clerk, technical, nursing assistant, tradesman या फिर किसी और ट्रेड का अगर आप एग्जाम दे रहे हैं, आपके लिए सभी ट्रेड्स के लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि दोस्तों ये सभी क्वेश्चन जो हैं वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में रिपीट होते रहते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, गठिया शरीर के किस अंग से संबंधित है? तो गठिया जो है दोस्तों वो ज्वाइंट्स यानी कि जोड़ों से संबंधित होता है। तो ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टेन। और दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब मैं आपसे कितना बार बोलूं कि मोस्ट इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट, वैसे तो मुझे बोलना नहीं चाहिए क्योंकि दोस्तों मैं ये 15 क्वेश्चन जो लेकर आता हूं कम से कम 100 क्वेश्चन में से ये 15 क्वेश्चन जो है वो मैं सेलेक्ट करता हूं, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, लेकिन फिर भी जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसके लिए मैं बार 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 बोलता रहता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टेन है, Pongal festival is celebrated in India in which state, ठीक है। पोंगल त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो पोंगल जो त्यौहार है दोस्तों वो मनाया जाता है तमिलनाडु में। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे और ये क्वेश्चन भी दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है दोस्तों, हम किस राज्य में ओनम त्यौहार मनाते हैं? In which state do we celebrate Onam festival. ठीक है, तो पोंगल कहाँ मनाते हैं दोस्तों? तमिलनाडु में। और ओनम कहाँ मनाते हैं हम, जल्दी से बताइए। ओनम मनाते हैं हम केरल में। ठीक है, ये दोनों तो बहुत ही ज़्यादा दोस्तों कन्फ्यूजन वाले क्वेश्चन हैं। पोंगल और ओनम में हम हमेशा दोस्तों कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है जो ओणम त्यौहार है वो मनाया जाता है केरला में और जो पोंगल है वो मनाया जाता है तमिलनाडु में। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, केरल। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बारह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, और ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में हो सकता है ये आ जाए। ओलंपिक खेलों 2020, सॉरी सॉरी दोस्तों, ओलंपिक खेलों 2021 का मेजबान देश कौन सा है? Which is the host country of Olympic games 2021। तो दोस्तों 2021 के ओलंपिक गेम्स खत्म हो चुके हैं, जिसमें दोस्तों जेवलिन में भारत के indian army से ही संबंधित थे सूबेदार नीरज चोपड़ा, ठीक है, जिन्होंने दोस्तों गोल्ड मेडल हासिल किया था। तो दोस्तों ओलंपिक के जो खेल हुए थे वो इस बार किस देश में हुए थे? तो वो हुए थे दोस्तों जापान के टोक्यो शहर में। ठीक है, तो ओलंपिक खेल 2021 कहाँ हुए थे? टोक्यो शहर, जापान। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा, Who gave the slogan go back to Vedas? वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो दोस्तों ये नारा दिया था स्वामी दयानंद सरस्वती ने। वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। तो option A question number thirteen का करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति कौन सी है? Which is India's largest tribe? तो दोस्तों भारत की सबसे बड़ी जो जनजाति है वो है गोंड। ठीक है, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? Who was the first deputy prime minister of India? तो दोस्तों भारत के पहले प्रधानमंत्री सॉरी उप प्रधानमंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। दोस्तों वीडियो को फिनिश करने से पहले आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि डेली वीडियो को वीडियो के पब्लिश होने के बाद में आप इस वीडियो की हैंड टू हैंड जो है वो हमारे Telegram Group से इसकी पीडीएफ फाइल विद आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, और एकदम फ्री में। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।